नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरीचे दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए पुनह एक बार एक और नई जानकारी को ले करके जहां हरी मिर्च को खाने के फायदे और नुकसान से जुड़ी हुई ये जानकारी है हम फायदे और नुकसान दोनों इसलिए बताते हैं ताकि आप इसका सद उपयोग कर पाएं जिनके लिए लोस्क कारक हो वो इसका इस्तेमाल न करें और जिनके लिए फायदे मंद हो जिन जिन बिमारियों में फायदा करता हो वो लोग अगर उस बिमारी से पीडित हैं तो इस दार नहीं लगेगा वैसे तो मिर्च कई रंगों में आती है जैसे लाल, पीली, हरी, इत्यादी लेकिन आज हम आपको अधिक उप्योग होने वाली यानि कि हरी मिर्च की जानकारी दे रहे हैं हम आपको बताना चाहते हैं कि हरी मिर्च का तरका केवल खाने का स्वाधी नहीं बढ़ाता है बलकि इसमें शरीर के लिए जरूरी कई सारे विटामिन्स भी मौजूद होते हैं आपको भले ही जानकर आश्चर्य लग रहा होगा लेकिन इसके सेवन से आपको सिहत के कई सारे फायदे मिलते हैं जिन लोगों में आईरन की कमी होती है उनके लिए हरी मिर्च बहुत फायदे मंद है क्योंकि हरी मिर्च आईरन का प्राक्रितिक श्रोथ है हरी मिर्च विटामिन के का अच्छा श्रोथ है इसलिए इसे खाने से आश्टियो पोरोसिस की संभावना कम होती है इसमें मौजूद एंटी बैक्टिरियल गून कई प्रकार के संक्रमर से हमें दूर रखते हैं चाहें पतली वाली हरी मिर्चो या शिमला मिर्च दोनों में ही अच्छी मात्रा में इंटियोक्सिडेंट पाये जाते हैं इसलिए आए सबसे पहले हम जानते हैं हरी मिर्च के फायदों के बारे में हरी मिर्च खाने से हरदय को फायदा होता है जी हां हरी म के गतिविधी को बढ़ाती है फिब्रिन्योयल्टिक हमारे शरीर में खून को जमने से रोकने में मदद करता है जिससे दिल का दोरा आने की संभावना काफी हद तक कम हो जाती है हरी मिर्च खाने से वजन घाटाने में लाब होता है बहुत से लोगों को सुनकर थोड़ा आश उश्मा बनती है यह उश्मा हमारे शरीर से कैलोरी को जलाती है इसका सेवन मेटाबलिज्म के स्तर को भी बढ़ाता है इसलिए हमारा वजन कंट्रोल हो जाता है यहनि कि कम हो जाता है हरी मिर्च के सहायता से हरी मिर्च के फायदे उच्च रक्त चाप में भी बहुत होते है जिहां जिन लोगों को high बी-पी की समस्या होती है उन्हें हमेशा फीका और कम تेल का खाना खाने की सलाह दी जाती है हरी मिर्च में रक्ते चाप को नियंतरित करने के गुन होते हैं इसलिए उच्च रग्त चाप के मरीज को अपने आहार में संतुलित मातरा में हरी मिर्च को शामिल करना चाहिए इसके साथ साथ ये आँखों के लिए भी बहुत फायदे मंद होती है हरी मिर्च का सिवन हमारी आँखों के लिए भी फायदे मंद है इसमें मौजूद विटामिन सी और बीटा के रोटिन आखों के लिए अच्छे होते हैं हमेशा हरी मिर्च को अंधेरी जगह पर रखें क्योंकि रोशनी धूप के संपर्क में आने से इसके अंदर का विटामिन सी खत्म हो जाता है हरी मिर्च के गुण मस्तिश्क के लिए आपने देखा होगा कुछ लोगों को तीखा खाना बहुत पसंद होता है बहुत से वेंजनों में अधीक मिर्च होने पर भी वो इसे खाते रहते हैं हरी मिर्च मस्तिश्क में एंडोर्फिन का रिसाव करती है इससे हमारी मनुदशा में सुधार आता है और हम खुश महसूस करते हैं हरी मिर्च खाने के फायदे त्वचा के लिए यादि आप अपने त्वचा को खुबसूरत बनाना चाहते हैं तो आप अपने खाने में हरी मिर्च खाना शुरू कर दें हरी मिर्च में विटामिन C और A होता है जो त्वचा के स्वास्थ के लिए बहुत ही लाफ दायक है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप बहुत सारी मिर्च खाने लगें आपको हरी मिर्च का संतुलित मातरा में ही उप्योग करना है नहीं तो आपके पेट में जलन होने बढ़ाती है जिहां जिन लोगों के रोग प्रतिरोधक तंत्र बहुत कमजोर होते हैं उन्हें बिमारियां बहुत जल्दी अपना शिकार बना लेती हैं सरदी खासी जैसी बिमारियां तो आए दिन हमारा पीछा नहीं छोड़ती हैं यदि आप अपने आहार में हरी मिर्च को शामिल करते हैं तो इससे आपको विटामीन C मिलता है और आपकी रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ जाती है हरी मिर्च में भी नारंगी के समान विटामीन C होता है जो हड्यों और दाटों को भी मजबूत बनाती है इसके साथ साथ ये तो रहे हरी मिर्च के फायदे पर हम आप सभी को इसके नुकसान के भी बारे में बता देते हैं ताकि आप इसका सदुपयोग कर पाएं हरी मिर्च खाने के जैसे बहुत फायदे हैं वैसे ही इसका अधिक मातरा में सेवन करना हमारे शरीर के लिए हानिकारक भी होता है इसमें मौजूद कैपसाई सीन पेट की घर करिया हो सकता है इसमें मौजूद कैपसासाई सीन से मेटाबलीज्म बैलेंस नहीं रहता है और मेटाबलीज्म की प्रोसेस कम होती है इसमें मौजूद एंटि-अक्सिडेंट अलसर की संभावना को बढ़ा सकते हैं हरी मिर्च के अधिक सेवन से पेट में जलन और चक्र की समस्या भी हो सकती है हरी मिर्च के अधिक सेवन से मधुमेह समाने से भी नीचे हो जाता है अतह मधुमेह रोगी को मधुमेह की दवा ले रहे हैं वह लोग हरी मिर्च का अधिक सेवन नहीं करें हरी मिर्च में केपसाई सीन होता है इसके अधिक सेवन से आपको तवचा बंधित एलर्जी हो सकती है हरी मिर्च अधिक मात्रा में कैपसाइसीन होने के कारण बवासीर से पीडित व्यक्ति इसका अधिक मात्रा में सिवन नहीं करें नहीं तो आपको बवासीर में और दिक्कतें आने लगेंगी तो दोस्तों ये थी आज के हमारी जानकारी आप सभी क करने चाहिए इसी के साथ साथ इसका इस्तिमाल करना जरूरी भी है कुछ एक बिमारियों में जो हमने आपको बताया उपर इसके अलावा जो हमने आपको बताया भी अपने वियों में पहले ठीक ऐसे ही आपको इसका फायदा लेने के लिए उचित मातरा में इस्तिमाल करना च जीए ये पेट के लिए बहुत अच्छा भी होता है जब आप इसे संतुलित मात्रा मिलें या कम मात्रा मिलें तब तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महतोपून जानकारी को ल